सारांच में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और शेर कीजिए हमारे वीडियोस अपनों के साथ, अपने दोस्तों के साथ ताकि उन्हें भी भरपूरला मिल सके घर का वैदे सीरीज की इस श्रिंखला में आज बारी है मूंग की डाल की आईए जानते हैं मूंग की डाल के चमतकारी लाब दोस्तों मूंग की डाल प्राय सभी लोगों ने खाई होगी और सभी लोग इसे खाना पसंद करते हैं इसमें भरपूर मातरा में प्रोटीन और विटामिन के इलावा बहुत सारे खनिज लवन भी पाये जाते हैं। जहां मूंग की दाल शरीर को काफी लाब पहुचाती है, वहीं अनेक समस्याओं को भी दूर करती है। आईए हम आपको बताते हैं मूंग की दाल के चमतकारी लाब। मूंग की दाल से कई तरह की स्वादिष्ट चीजे बनाई जा सकती हैं। जैसे पापड, मूंग की दाल की बड़ी, मूंग की दाल का लड़ू या फिर मूंग की दाल का हलवा। मूंग की डाल का हलवा बहुत टेस्टी होता है इसके अलावा मूंग की डाल की नमकीन को जाधा तर लोग खाने में पसंद करते है टाइफाइट बुखार होने पर मूंग की डाल अवश्य खाए इसे खाने से शरीर की खुश्की और कमजोरी दूर होती है मूंग की डाल को भिगो दे चार से पाँच घंटे के बाद इसे पीस कर इसका फेस पैक बना ले इसे हफते में सिर्फ एक बार लगाने से भी चेहरे की रंगत बढ़ जाती है मूंग की डाल की खिचडी बना कर खाए यह पाचन तंदर को मजबूत बनाती है तथा शरीर को ठंडग भी पहुँचाती है बीमारी के बाद कमजोरी दूर करने के लिए मूंग की डाल अवश्य खाएं सिर्फ और सिर्फ लाब मिलेगा मूंग की डाल को पीस कर उसका पेस्ट बना ले उसे खुजली वाले स्थान पर लगाने से खुजली में काफी आराम मिलता है रोजाना मूंग की डाल खाने से आँखों की रोशनी बढ़ती है यह आँखों को ठंडग पहुचाने का काम भी करती है हो सकता है आपका चश्मा भी हट जाए शरीर को हिरिष्ट पुष्ट बनाने के लिए रोजाना मूंग की डाल और दो केलों का सेवन करे शरीर के मसल्स बढ़ाने में यह बहुत कारगर उपाय है मूंग की डाल को उबाल कर कुछ दिनों तक उसका पानी पीए पेट की आते कोमल हो जाएंगी तदहा पेट की कोई समस्या भी नहीं रहेगी